आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
तो क्वेश्चन में कहा गया if a student score 43% marks then he is failed by 72 marks, ठीक है, but when he score 57% marks ही is pass by 40 marks, find passing percentage. तो passing PERCENTAGE क्या है वो हमें फाइंड आउट कर, करना है। तो हम मान लेते हैं टोटल मार्क्स कितने हैं, x, let total marks is equal to x है, ठीक है। तो पासिंग मार्क्स फिर कितना हो जाएगा, देखो पासिंग मार्क्स हमें बताया गया है कि अगर वो 43% मार्क्स स्कोर करता है तो उसके बेहतर नंबर कम रह जाते हैं, तो पासिंग मार्क्स कितना हो जाएगा, x multiply by 43 divide by 100 plus 72 passing marks हो गया। और एक केस और गिवन है कि जब वो 57% स्कोर करता है तो 40 मार्क्स उसके एक्स्ट्रा रहते हैं, पास बाय 40 मार्क्स, तो ये क्या हो जाएगा पासिंग मार्क्स इस केस में x into 57 divide by 100 minus 40। तो देखो दोनों पासिंग मार्क्स है तो दोनों को हम इक्वेट कर देंगे, यहाँ से हमारे पास x की वैल्यू आ जाएगी यानी टोटल मार्क्स की वैल्यू। तो देखो इक्वेट करेंगे तो 43x by 100 divide by 100 plus 72 is equal to 57x, 57x by 100 minus 40 हो गया, ठीक है। x की टर्म को हम एक साइड ले आते हैं और बाकी को दूसरी साइड, तो 53x divide by 100 minus का क्या हो जाएगा 57x by 100 हो जाएगा, इज इक्वल टू, देखो माइनस फोर्टी ऑलरेडी है और ये प्लस का 72 है तो इस साइड जाके क्या, क्या हो जाएगा माइनस का 72 हो जाएगा, ठीक है। अब हमारे पास एलसीएम देखो कितना आ गया, 100 एलसीएम आएगा, दोनों का डिनोमिनेटर सेम है 100, तो यहाँ पर तो 43x minus 57x is equal to 40 और 70 ऐड करेंगे तो माइनस का 112 आएगा। तो माइनस की देखो माइनस का टर्म ज्यादा है और ये कम है तो माइनस का हमारे पास कितना बचेगा, माइनस का 14x divide by 100 is equal to minus का 112। तो माइनस से माइनस देखो यहाँ हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा, तो x की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी, देखो x will be equal to 112 के साथ तो 100 मल्टीप्लाई हो जाएगा और जो 14 है वो डिवाइड, डिवाइड में आएगा तो डिवाइड बाय 14, तो 14 चा 112 होता है, तो x की वैल्यू 800 आ गई, मतलब टोटल मार्क्स कितना आ गया हमारे पास 800 आ गया। अगर हम पासिंग मार्क्स की बात करें तो वैल्यू पुट कर देते हैं, देखो किसी भी केस में पुट कर सकते हैं, तो 800 मल्टीप्लाई बाय 800 मल्टीप्लाई बाय 57 divide by 100 minus 40 passing marks आएगा। दो जीरो से हमने दो जीरो काट दी, 57 इंटू 8 करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा 456, और 456 माइनस 40 कर देंगे तो कितना बचेगा हमारे पास 416। तो पासिंग मार्क्स हमारा क्या हो गया 416 हो गया। तो PERCENTAGE क्या होगा, पासिंग PERCENTAGE की बात कर ले हम तो passing PERCENTAGE, passing PERCENTAGE is equal to, देखो 416 में अगर पास होता है और टोटल मार्क्स 800 हैं तो मल्टीप्लाई बाय 100 कर देंगे, passing marks divide by total marks into 100, तो पासिंग PERCENTAGE आ जाएगा हमारे पास। दो जीरो से हमने दो जीरो काट दी, 8 से का-, काट देते हैं, देखो एट वन ज़ा एट, एट फाइव ज़ा फोर्टी और वन बच गया तो एट टू ज़ा सिक्सटीन, तो 52% आ गया। 52% को हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं 52 डिवाइड बाई 100, और 52 डिवाइड बाई 100 को क्या लिख सकते हैं 0.52। यही क्या होगा हमारा देखो आंसर होगा। तो 0.52 जो है ऑप्शन हमें 3 में गिवन है, तो option 3 will be correct answer to this question. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।